इस वीडियो में आप type casting के बारे में सीखेंगे। Type casting basically variable को उसकी टाइप डिफाइन करने को कहते हैं। बेसिकली थ्री टाइप के जो कास्टिंग फंक्शंस हैं वो यूज़ होते हैं, इंट, फ्लोट एंड स्ट्रिंग। इन तीनों फंक्शन को यूज़ करते हुए हम किसी भी वेरिएबल की टाइप डिफाइन कर सकते हैं या फिर वेरिएबल को एक टाइप से दूसरी टाइप में कन्वर्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल से देखते हैं। इंट थ्री, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने थ्री टाइप के वेरिएबल्स लिखे हैं, जिनमें तीन जो है वो इंट टाइप का है, थ्री पॉइंट फाइव फ्लोट और Fukatsoft E S string type का है। लेकिन हमने कास्टिंग करते हुए इन तीनों को इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया है या हमने इनकी टाइप डिफाइन कर दी है कि ये इंट हैं। अगर हम इनको प्रिंट करेंगे तो तीन एज it is print हो जाएगा। थ्री पॉइंट फाइव जो कि फ्लोट वैल्यू है वो इंटीजर वैल्यू में कन्वर्ट होके प्रिंट हो जाएगी। कोड को रन करते हैं। अब हम इन वैल्यूज़ को प्रिंट करवाएंगे। Print x, print y and print z।
यहाँ पे जो है थ्री वो इंटीजर टाइप का है, three point five float value है और जो थ्री है ये स्ट्रिंग है। लेकिन चूंकि हमने कास्टिंग फंक्शन यूज़ किया है तो ये इनको एज ए इंट he define कर देगा। अगर ये इंट नहीं है तो इंट में कन्वर्ट कर देगा। थ्री पॉइंट फाइव जो कि फ्लोट वैल्यू है ये थ्री बन जाएगा और ये भी थ्री में कन्वर्ट हो जाएगा। कोड को रन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि three as it is print हो गया। जो थ्री पॉइंट फाइव एक फ्लोट वैल्यू है उसको उसने कास्टिंग फंक्शन यूज़ करते हुए इंट में कन्वर्ट कर दिया है और जो स्ट्रिंग थी थ्री ये भी एज ए इंट ही शो हो रही है हमारे पास। इसी तरह आप इनको फ्लोट वैल्यूज़ में भी कन्वर्ट कर सकते हैं फ्लोट फंक्शन यूज़ करते हुए। आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव चूँकि पहले ही फ्लोट था तो वो एज it is print हो गया है और जो थ्री था इंट वैल्यू थी उसको उसने पॉइंट ज़ीरो लगा के फ्लोट में कन्वर्ट कर दिया है और इसी तरह स्ट्रिंग को भी उसने फ्लोट में शो करवाया है। सिमिलरली स्ट्रिंग सॉरी स्ट्रिंग के लिए जो फंक्शन है वो एस टी आर का है, ना कि स्ट्रिंग का। ये तीनों वैल्यूज़ ही अब एज ए स्ट्रिंग प्रिंट होंगी। अगर हम टाइप देखना चाहें इनकी तो उसके लिए टाइप का फंक्शन यूज़ करेंगे, टाइप डॉट एक्स। सो इस तरह से हम कास्टिंग फंक्शन को यूज़ करते हुए किसी भी वेरिएबल की टाइप डिफाइन कर सकते हैं या एक टाइप से दूसरी टाइप में कन्वर्ट कर सकते हैं।